Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बनाएंगे हम कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सा देखिए ये ड्रेस। और ये ड्रेस बनाना बहुत इजी है। ये सात नंबर के कान्हा जी हैं। ये ड्रेस हमने छः नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है। आप ये सात नंबर कान्हा जी को भी आराम से देखिए इस तरीके से पहना सकेंगे। इसमें सिर्फ हमने देखिए एक सिंपल सी एक लेस और हमने सिर्फ नेट के फैब्रिक का यूज़ किया है। ये देखिए सात नंबर कान्हा जी को बहुत अच्छे से आ रही है और साथ में देखिए मैचिंग की पगड़ी है। और ये ड्रेस आप छः नंबर और सात नंबर दोनों ही साइज़ में कान्हा जी को बहुत ही आराम से बनाएंगे, दोनों को ही बहुत अच्छे से आ जाएगी। ये देखिए हमारे फाइनल लुक है कान्हा जी की ड्रेस का। तो चलिए आज की स्टार्ट करते हैं वीडियो, बना लेते हैं कान्हा जी के लिए ड्रेस। ये देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे बुकरम का पीस कट कर लिया है। अगर आपके पास पेस्टिंग नहीं है तो आप बुकरम के पीस को कट करके भी ये ड्रेस बना सकते हैं। डायमीटर मैंने यहाँ पे ग्यारह इंच का लिया है। आप कहीं से भी नापेंगे तो डायमीटर ग्यारह इंच ही आएगा। और इसके साथ देखिए मैंने ये अस्तर का फैब्रिक कट कर लिया है, जिसमें मैंने आधा आधा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन भी रखा है। अब सबसे पहले देखिए हमें इस तरीके से रखते हुए किनारे किनारे पे पूरा स्टिच कर देना है। अब इतना करने के बाद देखिए जो हमने यहाँ पे मार्जिन लिया है, बिना धागा कट किए हम इस तरीके से कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और किनारे किनारे पे स्टिच करते हुए जाएंगे। पूरी किनारी यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे लॉक हो जाएगी। ये देखिए हमारे यहाँ पे बेस लगभग बन के तैयार हो गया। अब इतना करने के बाद कहीं से भी हमें एक साइड से कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से कट हो गया। अब हमारा जो हमने यहाँ से कट लगाया वहीं पे बिल्कुल किनारी किनारी पे इस तरीके से स्टिच करना है, फिर सर्कल पे और फिर फ्रंट साइड पे हमें कर लेना है। इतना करने के बाद ये हमारा जो छोटा सर्कल हमने कमर के लिए कट किया है वहाँ का भी इस तरह का फैब्रिक जो हमें कट कर देना है। अब ये देखिए मैंने यहाँ पे चार पीस लिए हैं रेड कलर की नेट के। जितना भी हमारा अर्ज होता है वो मैंने पूरा कट कर लिया है और तीन इंच इसकी चौड़ाई ली है। अर्ज लगभग हमारा पैंतालीस छियालीस इंच लगभग यहाँ पे रहता है नेट के फैब्रिक का। तो मैंने पूरा पूरा अर्ज ले लिया है उसका नेट का। फिर भी मैं आपको देखिए यहाँ पे मेज़रमेंट दिखा देती हूँ। देखिए साढ़े छियालीस इंच का इसका लंबाई आई है। तो टोटल मैंने यहाँ पे चार ऐसी पट्टी लिए हैं। ये देखिए अब हमें क्या करना है, ये हमारा सीधा उल्टा आपको देखना होगा, जिधर से शाइनिंग ज़्यादा होगी वो उधर से सीधा होगा। इतना करने के बाद हमें यहाँ से किनारे को इस तरीके से देखिए मोड़ लेना है। अब ये देखिए अब हमें यहाँ पे चौड़ी चौड़ी और घनी घनी प्लीट्स लगानी है, एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए, जिससे कि कमर का हिस्सा कम रहेगा और घेर अच्छे से हमारा आना चाहिए, क्योंकि हमने फ्रंट साइड पे जो है अस्तर का फैब्रिक नहीं लगाया है। दो रंग की हम ड्रेस बनाएंगे तो इसलिए हमने वहाँ पे अस्तर नहीं लगाया। नेट के फैब्रिक से ही हमें कवर करना है, तो इसलिए हमें घनी घनी यहाँ पे प्लीट्स लगानी है, जिससे कि हमारा जो वाइट कलर का जो बुकरम का पीस होता है वो ना दिखाई दे। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल हमें घनी घनी सी अच्छे से प्लीट्स डाल लेनी है। चौड़ी चौड़ी प्लीट्स डालेंगे एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए और घनी घनी डालेंगे।
ये देखिए मैं काफ़ी अच्छे से यहाँ पे घनी घनी प्लीट्स लगा रही हूँ। ऐसी हमें पूरी पट्टी पे यहाँ पे प्लीट्स लगा लेनी है। अब इतना करने के बाद हमें दूसरा फैब्रिक भी यहीं से इस तरीके से जोड़ लेना है। फिर से हम कपड़े को इस तरीके से किनारी को फोल्ड कर लेंगे और ये हमारी किनारी पे हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ना है पहले। फिर दूसरी जो हमारी पट्टी है उसको भी हमें किनारी को इस तरीके से फोल्ड करते हुए कंटिन्यू हमें प्लीट्स लगाते जानी है। तो यहाँ से हमारे अच्छे से दोनों कपड़े यहाँ पे अटैच हो जाएंगे और पता भी नहीं चलेगा कि हमने यहाँ पे जॉइंट भी लगाया है। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे चारों पट्टी लगा के इसकी फ्रिल लगा लूँगी। ये देखिए हमारा यहाँ पे अच्छे से ये फ्रिल बन के तैयार हो गई है। अब हम लेंगे अपना येलो कलर वाला नेट का फैब्रिक। इसकी चौड़ाई छः इंच की है और लंबाई सेम वही है। पूरा मैंने वो अर्ज ले लिया है पूरी जो नेट का होता है। इतना करने के बाद देखिए ये हमारा सीधा उल्टा चेक करके उल्टी साइड हमें अंदर रखनी है और सीधी साइड हमें कपड़े के ऊपर रखनी है और कपड़े को फोल्ड करके एक बार इस तरीके से सीधे सीधे सिलाई लगानी है। जो हमने नेट का रेड कलर वाला नेट का फैब्रिक यूज़ किया है उसको हमने सिंगल फ्रिल बनाई है और येलो कलर के कपड़े को हमें डबल करके यूज़ करना है। इसकी भी मैंने यहाँ पे चार पट्टी ली है। अब देखिए येलो कलर की हमें थोड़ी छोटी छोटी प्लीट डालनी है और बहुत ज़्यादा घनी घनी प्लीट नहीं डालनी है। रेड वाली जो हमने प्लीट लगाई थी बहुत घनी घनी बनाई थी, इसकी थोड़ी हमें खुली खुली सी प्लीट लगानी है क्योंकि हमने कपड़ा भी यहाँ पे डबल यूज़ किया हुआ है। इसमें येलो कलर का फैब्रिक हमने डबल करके हम फ्रिल लगा रहे हैं और थोड़ी हल्की हल्की देखिए इसमें काफ़ी अच्छे से मतलब थोड़ा सा गैप है फ्रिल्स में और रेड वाली हमने बहुत घनी घनी प्लीट्स लगाई है। सेम उसी तरीके से दूसरी पट्टी को भी हम यहाँ पे जोड़ते हुए जाएंगे और इस वाले येलो कलर से हम सर्कल बनाएंगे तो हमें काफ़ी घेरदार चाहिए, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं लगाना है, फिर वेट ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए थोड़ी खुली खुली सी हमने प्लीट्स लगाई और एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पे फैब्रिक कट कर लिया। सेम इसी तरीके से देखिए ये रेड कलर का भी हमें जॉइन करने से पहले कपड़े को एक्स्ट्रा जो हमारा कपड़ा है प्लीट्स के ऊपर का उसको हमें कट करके निकाल लेना है। अब इतना करने के बाद देखिए हमारा जो कमर का हिस्सा है वहाँ से हमें रेड कलर के पहले कपड़े को इस तरीके से स्टिच करना है। ये देखिए हल्का हल्का सा कपड़े को घुमाते हुए जाएंगे इस तरीके से और कितनी घनी घनी प्लीट्स लगाई है हमने तो हमारा ये जो बुकरम है बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा। इस तरीके से हमें सिंपली से लगा लेना। अभी देखिए हमारा यहाँ पे थोड़ा सा ये इतना नेट हमारा एक्स्ट्रा हो गया, उसके लिए हमें पहले ये इस तरीके से हम किनारे पे एक स्टिच कर देंगे जहाँ तक हमारी बुकरम की किनारी है वहीं से हमें इसे अटैच करते हुए सीधे सीधे एक बार सिलाई लगा देनी है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इतना यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, हमारी ये फ्रिल इतनी अच्छे से सेट है, बस हमें क्या करना है, किनारी किनारी पे सिंपली स्टिच कर देना है। इसको बिल्कुल आपको सेट भी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी घनी घनी हमने प्लीट्स लगाई है तो कपड़ा अपने आप ही सेट हो जाएगा। इतना करने के बाद देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा हमारा नेट का फैब्रिक है यहाँ से उसे हमें कट करके निकाल देना है। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे बेस बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। रेड कलर का हमने कपड़ा लगा लिया। अब इतना करने के बाद ये देखिए सवा दो इंच का हम यहाँ पे चौक से मार्क लगा लेंगे। पूरे सर्कल पे हमें सवा दो दो इंच का मार्क लगा लेना है। आप चाहे तो ये मार्क पहले भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जैसे अभी किनारी पे थोड़ा थोड़ा नेट का फैब्रिक हमारा एक्स्ट्रा है उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम यहीं से अपना दूसरा जो कपड़ा है उसको जोड़ देंगे जो हमने फ्रील बनाई हुई है। तो इसीलिए अब मैं देखिए यहाँ पे सवा दो दो इंच का यहाँ पे सर्कल इस तरीके से चौक के निशान से लगा ले रही हूँ। अब हमारे यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से सर्कल की शेप आ गई है। अब हमें इसी को ना जो चौक से पूरे मार्क को हमें इस तरीके से सर्कल बना लेना, जिससे कि हमें सिलाई करते हुए बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो और हमारा सर्कल बिल्कुल एज it is आए, शेप बहुत अच्छे से आएगी। अभी जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस जो हमने मार्क लगाया उसी के ऊपर एक बार हमें इस तरीके से सिलाई कर देनी है। अब हमारा देखिए यहाँ पे इतना काम हो गया। अब हम लेंगे अपना येलो कलर का फ्रिल। देखिए कितना प्यारा फ्रिल आया हुआ है। उस रेड कलर का भी हमने चार पट्टी ली थी, देखिए छोटा सर्कल बनाया उसका, और येलो कलर की भी हमने चार ही पट्टी ली है, लेकिन उससे देखिए हमने थोड़ी हल्की दूर दूर फ्रिल लगाई है तो हमारा इतने बड़े सर्कल पे आ जाएगा। रेड सर्कल हमने छोटा बनाया हुआ और ये येलो के लिए हमने बड़ा बनाया, खुला खुला बनाया थोड़ा सा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। ये देखिए अब हमें जो हमने निशान लगाया हुआ उसी पे अपनी फ्रिल को इस तरीके से रखते हुए जाएंगे और बस हमें जल्दी जल्दी से यहाँ पे स्टिच कर देना है। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आपको ये बनाने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल आप आराम से इसे बना सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना अपना बेस जो बिल्कुल हमारा तैयार हो गया। अब हमें क्या करना है, ये जो येलो कलर का फैब्रिक है इसके किनारे को भी एक बार हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है, जिससे कि हमारा बेस के साथ ही जॉइंट हो जाएगा। ये देखिए हमारा सर्कल बिल्कुल तैयार हो गया। अब हमें जो क्या करना है, टिश्यू रिबन लेना है गोल्डन कलर का, गोटा पट्टी भी ले सकते हैं आप। ये आधे इंच की ली है और इतना करने के बाद इसे हमें इस तरीके से किनारे को लॉक करना है। बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है जब भी आप किनारे को लॉक करें तो इस तरीके का गोटे से आप लॉक कर सकते हैं। किनारे को फोल्ड करते हुए बस हमें सिंपली यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। इसी तरीके से हमें दूसरी साइड की भी किनारे को लॉक कर देना है।
ये देखिए हमारा यहाँ पे दोनों साइड हमने लॉक कर दी है। अब मैंने यहाँ पे और एक पट्टी कट की है, वो भी देखिए तीन इंच की है। तीन इंच की हमने जो और एक पट्टी ली है, जब भी सर्कल बेस का आप नेफा बनाए तो इसी तरीके से और एक पट्टी कट कर लीजिए। जब भी हमें इस तरीके का सर्कल बेस का नेफा बनाना हो तो आप और एक पट्टी कट कर लीजिए। तीन इंच कम से कम आप ज़रूर रखिए, जिससे कि नेफा बहुत अच्छे से बन जाए। अभी देखिए हमने जो हमारी पट्टी थी उसको हमने डबल फोल्ड करके और जो हमारा सर्कल है इसके साथ ही इसे पट्टी को घुमाते हुए जाएंगे और ऐसे हम यहाँ पे एक एक पैर का यहाँ पे मार्जिन लेते हुए स्टिच करते हुए जाएंगे। देखिए बहुत आराम से हो जाएगा। ये जो हमारी और एक पट्टी होती है इससे बहुत अच्छे से हमारा जो है नेफा बन के तैयार हो जाता है। और हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसे हमें कट करके निकाल देना। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी खड़ी खड़ी सी पट्टी आ जाती है। अगर हम इसे सीधा साइड को पलटेंगे तो देखिए इस तरीके से बहुत अच्छे से फैल के आती है, कोई भी शिकन वगैरह नहीं आती है। अब हमें सिंपली किनारे को इस तरीके से फोल्ड करना है और इसमें डोरी लगानी है। डोरी लगाते हुए हमेशा ध्यान रखें कि सिलाई हम डोरी पे कभी ना लगाएं, सिर्फ हमें जो हमने नेफे के लिए पट्टी ली है उसकी किनारी किनारी पे स्टिच कर देना है। ये देखिए इस तरीके से हम घुमाते हुए जाएंगे और डोरी को बीच में रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। बहुत अच्छे से हमारा यहाँ पे नेफा बन के देखिए तैयार हो गया। ये देखिए हमारी ड्रेस का लुक बहुत ही खूबसूरत सा आ गया, फिनिशिंग भी बहुत अच्छे से आई है, कलर कॉम्बिनेशन भी देखिए बहुत अच्छा लग रहा है। इतना करने के बाद देखिए जो हमने छः इंच की पट्टी से जो फ्रिल लगाई थी, वैसे मैंने चार पांच पट्टी कट की थी, उसी का मैंने यहाँ पे साढ़े चौदह इंच की लंबाई का पट्टी ले लिया है। इसको एक बार फोल्ड किया, सेम वही कपड़ा क्योंकि नेट का फैब्रिक हल्का होता है तो हम इसे थोड़ा सा एक बार और फोल्ड करेंगे। टोटल हमारे यहाँ पे डबल फोल्ड करने के बाद देखिए चार कपड़ों की तह बन गई है नेट की। अब हम यहाँ पे एक पैर की सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे और थोड़ा सा एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे कट करके निकाल के और ये हमारा जो गोल्डन कलर का टिश्यू रिबन है उससे हम किनारे को एक बार लॉक कर देंगे। अगर आप चाहें तो रेड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दो कलर है तो आप किसी भी कलर की चोली यहाँ पे बना सकते हैं। इतना करने के बाद हमें इस तरीके से क्रॉस करते हुए चोली को यहाँ पे किनारे से स्टिच कर देना है। ये हमारी, अगर आप चाहें तो इसमें अलग से भी चोली बना सकते हैं, लेकिन ये ड्रेस अभी मैं किसी के लिए बना रही हूँ जिसने मुझे ऑर्डर दिया है, मतलब कान्हा जी के लिए बनाने का, तो उन्होंने बोला है चोली को जॉइंट ही बनाए। तो मैं यहाँ पे देखिए बिल्कुल सेंटर पॉइंट नेफे का लेके वहाँ पे चोली को जॉइंट कर दे रही हूँ, क्योंकि काफ़ी कपड़े होते हैं जैसे कान्हा जी के, तो हमारी चोली कभी-कभी मिस भी हो जाती है। तो आप इस तरीके से चोली में यहाँ पे जॉइंट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। बहुत अच्छी ड्रेस बनती है और पहनाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब ये देखिए मैंने इस तरीके का यहाँ पे येलो कलर का सिर्फ लेस लिया है और कोई भी हैवी मटेरियल वगैरह यहाँ पे मैंने नहीं लगाया है, सिर्फ नेट है। और देखिए हमारा ये इस तरीके का लेस लिए मैंने। अब ये जो हमारे जहाँ से हमने जॉइंट किया हुआ है येलो कलर के अस्तर को, फ्रील को, अब हमें इस तरीके से लगाते जाना है, क्योंकि हमारी ये हैवी लेस है तो इसमें थोड़ा सा शुकन आने का रहता है। तो आप इस तरीके से हल्की हल्की सी बीच में कहीं कहीं से हल्की हल्की सी प्लीट्स देते जाएंगे और सर्कल पे लगाते जाएंगे, तो इसमें बिल्कुल भी सिकुड़न नहीं आएगी। क्योंकि अगर हमारे सर्कल पे आप सीधी लेस लगाएंगे तो थोड़ा बहुत सिकुड़न आने की गुंजाइश रहती है। तो जब भी आपको इस तरीके से सर्कल पे सीधी लेस लगानी हो, हैवी लेस लगानी हो, तो आप इस तरीके से हल्का सा उसमें बल दे के लगा सकते हैं लेस को। फिर उसमें आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि इसमें शिकन आई हुई है। तो ये देखिए हमारी लेस कितने अच्छे से यहाँ पे लग के तैयार हो गई है। और देखिए एक्स्ट्रा धागों का हमें सबके साथ यहाँ से ऐसे कट करके निकाल देना है। तो हमारी देखिए हमने चोली यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे फिनिशिंग से हमने यहाँ पे जॉइंट कर दी है। ड्रेस हमारी बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। अब इसको हल्का सा हमें क्या करना है, फैब्रिक ग्लू लेना है। इस तरीके से कहीं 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 लगा के हमें हल्के हल्के स्टोन लगा देने हैं। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। वैसे भी हमारी ड्रेस बहुत खूबसूरत लग रही है फ्रेंड्स। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, आपको ड्रेस कैसी लगी कान्हा जी की। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें फ्रेंड्स। चलिए फिर मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।